तरीका कुछ फार्मुलाज हमके बता रहा हूं, एक क्वेशन है, टूग वरियेवल का A1X प्लस B1Y प्लस C1 0, A2X प्लस B2Y प्लस C2 0, यूनिक सलूशन हैं, इसकी को हम इंटरसेक्टिंग लाइन्स भी बोलेंगे, कंसिस्टेंट भी बोलेंगे, और A1 by A2 not equal B1 by B2, no सलूश को हम कंसिस्टेंट भी कहते हैं, को इंसिडेंट भी बोलते इसी को, और ये A1, YA2, B1, Y2 equal, C1, Y, C2 ये तीनों इककल होता है, अब चोब इसका मेन फार्मूला है, बाइक्रास मल्टिकेशन से, इक क्वेशन कैसे सौर्व करेंगे, ये फार्मूला, बाइक्रास मल्टिकेश X upon B1, C2, minus B2, C1, equal Y upon C1, A2, minus C2, A1, equal A1, Y, minus, sorry, 1 upon A1, B2, minus A2, B1, बाइक्रास मल्टिकेशन जीरो रहेगा, तो आपको यहाँ 1 लिखना है, यदि एक्वेशन में 0 नहीं है, तो एक्वेशन क्या बन जाएगा, minus 1, कुछ इस प्रकार से देखे, बच्चो और करके मैं फिर से लिख दे रहा हूँ, यदि एक्वेशन आपका ऐसा है, A1X plus B1Y, equal C1, A2X plus B2Y, equal C2 है, 0 नहीं है कहने मतलब, तो एक्वेशन का फार्मूल बनेगा, B1C2 minus B2C1, equal to Y upon C1A2 minus C2A1, equal minus 1 upon A1B2 minus A2B1, बनेगा, यदि एक्वेशन 0 नहीं है, तो यहाँ पर minus 1 रहेगा, A1B2 minus A2B1, तो बच्चो मैंने चैप्टर 2 आपको पढ़ा दिया था, अब मैं चैप्टर 3 आपको पढ़ाऊँगा, आप सभी को इसको अच्छे से पढ़ रहे होगे ना, अब चैप्टर 3 के जो क्वेशन में बता रहा हूं, इसको पढ़िए, और गर्मियों में का सदुपियों करिए समय का, खुब मन लगा के पढ़ो, ताकि अच्छे रिजल्ट आपके आए, तो अब एक्सरसाइज 3 पॉइंट का फर्स क्वेशन है, अ अलजेबरिकली एंड ग्रापकली, ठीक है अच्छो, तो हम लेट करेंगे, लेट, दा प्रेजेंट एज आप, प्रेजेंट एज आप, अफ्ताव, भी, एक्स, यार, तू वरियेबल का कुश्चन है, देन, दा प्रेजेंट एज आप, प्रेजेंट एज आप, बन में सक किया लिखेंगे सेवन एप्सताफ मे दर डा में सब न क्ixi बुच्छ लेद ऐ UFO में वहां व मतलब हो frameworks पहले सो बहुंत हम दो X minus 7 years, लिकिंग बच्चो, फिस 7 years ago, the age of his daughter, his daughter, Y minus 7 years, according to question, according to question, क्या खाचाँ, 7 years ago, I was 7 times, मतला, 7 years ago, मैं आप से 7 times 7, X minus 7, equal 7, का multiply Y में करेंगे, तो ये बच्चो, answer आया है, आपका, X minus 7, 7Y, minus 49, X minus 7Y, equal minus 49, plus 7, X minus 7Y, equal minus 42, ये first case बनगे, बच्चो, अब, 3 years, also, 3 years from now, तो 3 years from now, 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 the age of अफ्टाब, equal X plus 3 years from now, का मतलब हो गया, 3 साल बार, आगे के लिए, now में मतलब, after होगा, तो X plus 3 years हो जाएगा, और 3 years from now, 3 years from now, the age of his daughter, Y plus 3 years, according to question, X plus 3, equal 3 text है, तो 3 का मल्टिप्लाई कर दीजे, अब इसको ट्रास्पोर्ज कर दीजेगा, X minus 3, Y is coming to 9 minus 3, तो यह X minus 3, Y is coming to 6, इसे के लिएक्वेशन बरेगे, है, अब मुझे इसको ग्राफ कली में सॉल्ब करना है, तो जो फर्स्ट एक्वेशन था, बच्चो फ्रॉम फर्स्ट ए, X minus 7, Y is coming to minus 42, X is coming to minus 42, plus 7, Y, ठीक बच्चो, या तो मैं ऐसा एक्वेशन बराद दीजेग, X plus 42, equal 7, Y is coming to X plus 42, divided Y is coming to, X के जागे में क्या कुट कर दे ऐसा, कि 42 से प्रस कर दे, और 7 का डिवाइड कर दे, तो नमबर एकदम, completed नमबर आना चाहिए, decimal ये point में नमबर नहीं आना चाहिए, पूरी पूरी तरह से, नमबर आना चाहिए, तो ये एक बोक्स बना लीजिएगा इसका, और इसके लिए एक ऐसे बोक्स बना के, इसमें जो solution होंगे, उनको रखिएगा, class 9 जो आप इस type question पढ़े है, X के प्लेस में मैं 7 रखा, तो Y की value 7 आ गई मेरे पास, यदि बच्चों मैं X के बने, इसमें 0 भी रख दूँ तो वाइस का जो क्या होगा जीरो प्लस 42 वाई सेवन एक्वाई सिक्स आ जाएगा जीरो रखा तो 6 के वैलू आ गई कम से कम दो सलूशन बच्चो निकाल लिएगा आप सेकेंड डिकेशन का सलूशन बनाएंगे बच्चो a इसमानाईट3 y इक्वाई एक्वाई हो जाएगा x मानाईट3 y हो जाएगा एक्वाईट सेट इवाईडरभाई 3 इक्वाई-बच्चो परको इसके त्री एक्वल वन आज आएगा कटके यह वैलू किसकी आगए बाइचो वाई की तो इसके लिए एक बॉक्स बना देंगे हम यहां पार एक्स वाई एक्स की वैलू मैंने कित्ता रखाता बच्चो नाइन तो वाई की वैलू कित्ती आई थे पास वन अब ऐसे नमबर रखेगा बच्चो इसमें एक्स के जाग हम जो त्री से डिवाइड हो जारा चाहिए यह दिमाल लेजिए मैं फिप्टीन रख दूं माइनस भी अब मुझे इसको ग्राफ में प्लोड करना है तो मैं एक लाइन खीच के आप अपरी कॉपी में तो अच्छे इसे ग्राफ पेपर में बनाईएगा मैं तो ऐसे यह दिरा फवर्क बना दे रहा हूं डाइग्राम एक्स की वैलू जीरो वान टू थ्री फोर फाइड शीक्स सेवन एट, नाइन, टेन, एलेवन, ट्वाल, थर्टीन, फोर्टीन और ये फिप्टीन आगए बच्छो अब वाई के अलाइग्रू जीरो वान, टू, थ्री, फोर, फाइप, सिक्स, सेवन, एट ये वाई की वैलू आगए बच्छो आप इसको हमें देखिए, यक्स की सेवन, तो यक्स का सेवन, यक्स का सेवन कहां बताओ, यक्स का सेवन ये है, यक्स का सेवन ये है, तो यक्स का सेवन और यक्स का सेवन मानों सकोज यहां पर आएगा, ठीक बच्छो, यक्स का सेवन और यक्स का सेवन ये आया, फिर, य सब्सक्राइब दोनों को आप स्केल लगा ऐसे लाइन से मिला दीजेगा और यहां परिकेशन लिख दीजेगा एक मानस से वाल इसको प्लोट करूँगा इसको बैलिक देता हूं थोड़ा यहां पर नाइन फिप्टीन था वाल थ्री इसको मुझे प्लोट करना बच्छो तो वाल धार मेरा पस किनजी आयती फिप्टीन चों यक्स की मेरी प्स नाइन-उ आफाय की वाइजके वेलू , यहां पर लोगे इधर से वाज है आनना चाहिए और इधर से रच्छो यह भाले च्छो यह बनने गई का आप लगवा किस टाइप से कुछ एक्स का 15 वाई का 3 और इस इक्रेशन के जगह में बैच्चो इसका इक्रेशन का नाम लिख दीजेगा एक्स माइनास 3 वाई एक्वार 6 आप बच्चो इसको ग्राफ में जब आप अपनी कॉपी बनाएंगे तो ग्राफ पेपर में बहुत सह एक्सीज में वन सेंटीमीटर इसकल टो वन रहेगा एक्सीज ठीक बच्चो समझ में आ गया हो गए कोश्चन आपको